Hello everybody, welcome to my channel. So guys, कैसे हैं आप सब लोग? आज हम देखने वाले हैं Kon Aap Ko Yaad Kar Rah Hai, who is talking about you. And reading जो है वो गाइस कलेक्टिव है, जनरल है, for all signs, for all genders. जो लोग चैनल पे न्यू हैं, don't forget to subscribe, like and share and press all the notification bell ताकि कोई रीडिंग आप मिस ना कर सकें। एंड जो लोग पर्सनल रीडिंग्स बुक करवाना चाहते हैं मेरे ईमेल पे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन चेक कर लीजिए, सब डिटेल्स मेंशन है, प्लीज़ चेक करिए। एंड मुझे इंस्टा पे भी ज़रूर फॉलो करें, वो भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। So let's start the reading. देखते हैं कौन आपको याद कर रहा है, कौन आपके बारे में बात कर रहा है। वीडियो को लाइक करें, पॉजिटिव रहें। Thank you so much for your support. ऐसे ही सपोर्ट करते रहें, आप लोगों के लिए रीडिंग्स आती रहेंगी। एंड ऑल नोटिफिकेशन पे क्लिक करें गाइस ताकि कोई रीडिंग आप मिस ना कर सकें। वीडियो को लाइक करें ताकि एनर्जीज आप एक्सचेंज करें इस रीडिंग के साथ अपने। सो let's see, देखते हैं कौन आपको याद कर रहा है, कौन, who is talking about you. Please tarot बताइए, प्लीज़ यूनिवर्स, कौन याद कर रहा है मेरे व्यूवर्स को, who is talking about you. Okay okay okay, ये सब कार्ड्स मैं लूँगी one by one. So first we have cycles, change and completion. Okay, Scorpio इस पर्सन का स्टार साइन हो सकता है। We have epiphany, breakthrough. Definitely this is the person from your past जिसके और इसके और आपके दरमियान कोई ना कोई किसी तरह का कोई ना कोई साइकिल चल रहा है गाइस। एंड I think ये पर्सन और आपके दरमियान कोई ना कोई जो साइकिल चल रहा था वो इस टाइम मुझे लग रहा है कंप्लीट हुआ है। That's why ये पर्सन देख रहा है कि you guys are totally changed right now. Yes, and ये जो भी पर्सन है आपके पास वापस आना चाहता है। यस, ये आपको याद कर रहा है इसी वजह से क्योंकि इनको लगता है आप काफ़ी चेंज हो चुके हो, आप में काफ़ी ज़्यादा ट्रांसफॉर्मेशन आई है। मे बी इस पर्सन की आइज़ कलराइज हो सकती हैं, ग्रीन, ब्लू, या फिर आपकी हो सकती हैं। ये पर्सन वाटर साइन स्पेशली मुझे दिख रहा है, Cancer, Pisces, Scorpio. Yes, specially बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग एनर्जी आ रही है मुझे स्कॉर्पियो की। बट ये जो भी पर्सन है ये आपको याद कर रहा है या फिर ये पर्सन जो भी आपके बारे में किसी तरह से चाह रहा है, ये आपके पास वापस आना चाहता है। Because मुझे लग रहा है ये पर्सन अपने आप को कंट्रोल नहीं कर पा रहा। यस, और इसी वजह से ये पर्सन शायद आपको लेकर काफ़ी ज़्यादा इस टाइम सोच रहा है, आपके बारे में बात कर रहा है कि इसे क्या करना चाहिए वापस आने के लिए, क्योंकि इनको शायद लगता है कि आपके और इनके दरमियान जो साइकिल्स थे वो कंप्लीट कर ली हैं आपने और आप शायद अपनी लाइफ में एक चेंज हो चुके हो या आप किसी तरह से आगे मूव कर चुके हो। बट ये वापस आना चाह रहा है क्योंकि ये बहुत इमोशनल हो रहे हैं। We have chemistry and passion. Yes, it's Aries Leo Sagittarius energy. ये पर्सन काफ़ी ज़्यादा आप लोगों के लिए केमिस्ट्री फील कर रहे हैं। इनको लगता है कि आप लोगों के और इनके दरमियान काफ़ी ज़्यादा एक स्ट्रॉन्ग, एक पैशनेट एंड काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्शन वाला एक कनेक्शन है और इनको लगता है कि आपकी तरफ एक ऐसी केमिस्ट्री आपके साथ बन सकती है कि जो कि ये पर्सन किसी और के साथ बिल्कुल भी इस टाइम फील नहीं कर रहा, या फिर इसको लगता है आपकी तरफ कोई ना कोई ऐसी आपको चेंज देखकर बेसिकली इस पर्सन की जो है ना आपकी तरफ ये ज़्यादा पैशनेट हो रहा है, ज़्यादा आप लोगों में चेंजिंग देख के इस पर्सन के अंदर एक फायर ऐसी है जो इस पर्सन की कंट्रोल नहीं हो पा रही, और इनको लगता है कि एक बड़ा ही अच्छा रोमांटिक, एक बड़ा ही कोई सेक्सुअल फिजिकल आपके साथ कनेक्शन बन सकता है। And this person really wanna hug you, ये पर्सन आपको किस करना चाहता है, और I think ये पर्सन किसी ना किसी तरह के कोई सी में या फिर किसी तरह की कोई लेक में या फिर किसी तरह के कोई पूल में आप लोगों के डेफिनेटली क्लोज होकर केमिस्ट्री कुछ करना चाहता है आपके साथ, because ये भी वाटर है, ये भी वाटर होना चाहिए। We have lack doubts, yes, किसी ना किसी तरह से हो सकता है आपके पास में इस पर्सन के साथ काफ़ी ज़्यादा डाउट सिचुएशन रहे हैं, यस, एंड आप लोगों के दरमियान ट्रस्ट इश्यूज बहुत ज़्यादा रहे हैं, ट्रस्ट की बहुत ज़्यादा कमी रही है, जिसकी वजह से मुझे लग रहा है आप दोनों के दरमियान चीज़ें ख़त्म हो गई थी। और आप ये पर्सन उस पास्ट की सब चीज़ों को याद करता है तो इस पर्सन को बहुत ज़्यादा शर्मिंदगी होती है, बहुत ही एम्बेरस ये पर्सन फील करता है कि इसने ऐसा क्यों किया, इस पर्सन को आपके ऊपर इतने डाउट क्यों थे। मे बी मुझे लग रहा है आप लोग काफ़ी ज़्यादा दिखने में चार्मिंग हो, काफ़ी गुड लुकिंग हो, काफ़ी ब्यूटीफुल हो, अगर आप लड़के भी हो तो भी काफ़ी ज़्यादा हैंडसम हो, आपको हो सकता है लड़कियाँ काफ़ी ज़्यादा पसंद करती हैं या फिर लड़कियों को आप काफ़ी पसंद आते हो, अगर मेल हो, अगर फीमेल हो तो आपको लड़के काफ़ी ज़्यादा पसंद करते हैं, और उसी वजह से शायद इस पर्सन को काफ़ी डाउट्स रहे हैं, आपके दरमियान एक ट्रस्ट की बहुत ज़्यादा कमी रही है। ठीक है, हो सकता है इस पर्सन ने आपके ऊपर काफ़ी ज़्यादा ट्रस्ट नहीं किया, आप लोगों पे हमेशा डाउट किया या फिर आपको शक की निगाह से देखा है, बड़ा ही सस्पिशियस नज़रों से ये पर्सन आपको देखता रहा है। ठीक है, जबकि हो सकता है ये पर्सन को इनसिक्योरिटीज़ थी, इसी वजह से ये चीज़ें होती रही हैं। चाहे आप लोगों ने इस पर्सन को कितना ही क्यों ना क्लैरिफिकेशन देने की कोशिश की हो या क्लैरिफिकेशन दी भी हो, फिर भी ये पर्सन कहीं ट्रस्ट नहीं कर पा रहा था, डाउट्स कहीं ना कहीं आप दोनों के दरमियान आ रहे थे, ये कंफर्मेशन दिख रही है। And we have rebirth and winter. Obviously यहाँ पे विंटर चल रहा है तो ये पर्सन इस कनेक्शन की एक रिबर्थ चाहता है, दोबारा से एक स्टार्ट करना चाहते हैं आपके इस कनेक्शन को। And we have healing inner child. Yes, ये पर्सन अपने इनर चाइल्ड को कहीं ना कहीं देखता है कि आप इस पर्सन को हील कर सकते हो। ठीक है, इसके अंदर का एक बच्चा है जो कि आप लोगों को देखकर जाग जाता है, क्योंकि कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनको बचपन में या चाइल्डहुड में कुछ ऐसा प्यार नहीं मिला होता, ऐसा कोई अटेंशन नहीं मिली होती, तो वो बड़े होके उसी चीज़ को तलाश करते रहते हैं, दूसरे किसी रिलेशनशिप में जाते हैं तो उनमें तलाश करते रहते हैं। तो बेसिकली इस पर्सन को वो अपना चाइल्ड जो है ना हील करने की ज़रूरत है, और इस पर्सन को लगता है उसका इनर चाइल्ड आप हील कर सकते हो। That's why this person is missing you, आपको याद कर रहा है, आपको लेकर इसी बारे में बात भी कर रहा है, ये बात करना भी चाहता है आप लोगों से कि आप इस पर्सन का जो है ना ये इनर चाइल्ड हील कर सकते हो। कहीं ना कहीं इस पर्सन को लगता है कि आप लोगों को देख कर ही इस पर्सन के अंदर की कहीं ना कहीं इनसिक्योरिटीज़ जाग जाती हैं, या फिर एक बच्चा होता है ना, वो जिस चीज़ को चाहता है वो कहता है ये चीज़ मेरी है, उसको किसी के साथ शेयर नहीं करता। ये पर्सन ऐसा है, चाहे आप ऐसे नहीं भी थे लेकिन इसने आउट पे डाउट किए because इस पर्सन को इनसिक्योरिटीज़ थी कि कहीं आप किसी और के साथ अटैच ना हो जाओ या किसी और के साथ आपका लव ना बन जाए, आप पे नहीं था। बेसिकली इस पर्सन के अपने इनर चाइल्ड के कहीं ना कहीं वो ट्रॉमास हैं, वो हीलिंग नहीं हो पाई, उस वजह से ये सब चीज़ें रही हैं।
तो हो सकता है कुछ लोगों की तरफ, हो सकता है इस पर्सन ने किसी तरह से उन चीज़ों को हील कर लिया है, that's why इन आपके दोनों के दरमियान जो टफ साइकिल्स थे वो कंप्लीट हो गए हैं और now this person really wants के कंप्लीशन हो जाए। एंड विंटर चल रहा है तो ये पर्सन इसी विंटर में आप लोगों के साथ इस कनेक्शन को दोबारा बनाना चाहता है, इसीलिए आपको याद कर रहा है। ये पर्सन काफ़ी एम्बेरस है इस टाइम, इस पर्सन की लाइफ काफ़ी ज़्यादा इसको दिख रहा है बहुत ही कोल्ड सिचुएशन चल रही है, बहुत अलोन है ये person. And we have Mercury, message, travel and communication. Yes, ये पर्सन आपको याद कर रहा है और आपको मैसेज करना चाहता है। This person really wanna message you, आपसे बात करना चाहता है because Mercury is all about communication. कहीं ना कहीं हो सकता है आप दोनों के दरमियान ट्रैवल इन्वॉल्व है, यही पर्सन ट्रैवल करके आपकी तरफ आना चाहता है। इस टाइम ये पर्सन अपनी इंट्यूशन को सुन रहा है, इसका थर्ड आई चक्रा काफ़ी एक्टिवेट हो रहा है, यानी आपको किसी ना किसी तरह से कोई चीज़ें क्लियर करना चाहता है जो पास्ट में कहीं ना कहीं इस पर्सन ने अपने डाउट्स की वजह से आपके और इनके दरमियान इश्यूज़ क्रिएट कर लिए थे, उन चीज़ों को ये अब सॉल्व करना चाहता है, फिक्स करना चाहता है उन चीज़ों को और आपको क्लैरिफिकेशन देना चाहता है कि इसने क्यों ऐसा किया था। Because मुझे लग रहा है इस पर्सन ने अपने अंदर का कोई ना कोई इनर चाइल्ड हील कर लिया है एंड that's why ये पर्सन ब्रेक थ्रू करना चाहता है, वापस आना चाहता है, अपने आप को रोक नहीं पा रहा। इस पर्सन के अंदर का बच्चा भी अपने आप को रोक नहीं पा रहा आप लोगों की तरफ आने से। ये आपको क्लैरिटी देना चाहता है किसी तरह से। आप अपनी इंट्यूशन को भी सुनिए, अपने थर्ड आई चक्रा को भी सुनिए, आपका थर्ड आई चक्रा आपको क्या कह रहा है इस पर्सन को लेकर। बट ये जो भी पर्सन है आपके पास से है, ये पर्सन जो आपसे कम्युनिकेशन करना चाहता है, आपको मैसेज सेंड करना चाहता है। हो सकता है ये पर्सन कोई बहुत ही रोमांटिक, बहुत ही लविंग कोई मैसेज आपको सेंड कर सकता है, इमोशनल, बहुत ही इमोशन से भरा हुआ, लव से भरा हुआ, ऐसी एनर्जी मुझे दिख रही है। और ये मैसेज कुछ ऐसा करेगा आपको, क्योंकि इस टाइम ये पर्सन याद कर रहा है ना, और याद कर करके मैसेज करने के बारे में सोच रहा है, ये बात करना चाहता है अपने दिल की। मुझे लग रहा है ये person full of emotions, full of love, कोई ना कोई आपको मैसेज करना चाहता है जिसमें इस पर्सन की भावनाएं, इस पर्सन के इमोशंस इंक्लूड होंगे। अपनी थर्ड आई को सुन रहा है ये पर्सन, क्योंकि मुझे लग रहा है ये पर्सन की थर्ड आई चक्र एक्टिवेट हो रहा है और इस पर्सन का थर्ड आई चक्र इस पर्सन को बहुत सारी चीज़ें क्लियर कर रहा है कि आपके ऊपर डाउट करके, आपके ऊपर ट्रस्ट ना करके इसने सबसे बड़ी गलती की है। Let's see from the tarot, Kon Aap Ko Yaad Kar Rah Hai, क्या बात कर रहा है आपको लेकर। इस पर्सन की लाइफ में इस टाइम खुशियाँ नहीं है, एक लाइट नहीं है। This person is going through a dark night of a soul. We have Ace of Pentacles, we have Eight of Sword and we have Hierophant. Yes, definitely ये कमिटमेंट देना चाहता है आपको। ये पर्सन कमिटमेंट के लिए ही आपको याद कर रहा है और आपको आना चाहता है आपके पास with Hierophant and Ace of Pentacles. कुछ लोगों के हो सकता है कास्ट, कल्चर, रिलीजन का बैकग्राउंड का डिफरेंस हो सकता है, बट स्टिल ये पर्सन उस चीज़ को इशू नहीं बनाना चाहता, ठीक है। एंड कुछ लोगों की तरफ से मुझे दिख रहा है with Hierophant and Eight of Sword, maybe this person is already in some connection, Because मुझे दिख रहा है with the Hierophant and Eight of Sword, ये पर्सन ऑलरेडी किसी ना किसी मैरिज में हो सकता है, किसी ना किसी कमिटमेंट में हो सकता है, जहाँ पे ये खुद को स्टक फील कर रहा है और वहाँ से बाहर आने का रास्ता तलाश कर रहा है ताकि बाहर आके आपको कमिटमेंट दे सके। एंड I think ये पर्सन आपको मैनिफेस्ट कर रहा है ताकि इस पर्सन की लाइफ में खुशियाँ आएँ, आपको अपनी लाइफ में एंटर करना चाह रहा है, क्योंकि ये पर्सन जिस भी सिचुएशन में है ना, अगर आपको छोड़ के, मुझे दिख रहा है या तो इस पर्सन ने आपको किसी और से शादी कर ली है, किसी और से कमिटमेंट बना ली है, या फिर किसी रिलेशनशिप में है जहाँ पे ये पर्सन हैप्पी नहीं है, वहाँ से निकलना चाहता है, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा ये पर्सन अपने आप को सैबोटाज किया हुआ है काफ़ी टाइम से, बट अभी ये पर्सन की वो चीज़ें जो है ना कंट्रोल नहीं हो पा रही। That's why यहाँ पे ब्रेक थ्रू की एनर्जी है। इस पर्सन के अंदर का कोई ना कोई ऐसा बच्चा है जो अपने आप को रोक नहीं पा रहा आपकी तरफ आने से, इस वजह से ये आपको बहुत ज़्यादा याद कर रहा है, आपसे बात करना चाहता है, अपने इमोशंस आपको बताना चाहता है कि क्या फील कर रहा है। Gemini, Libra, Aquarius, Taurus and Taurus, Virgo, Capricorn बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग एनर्जी है। नंबर 8, 5, 1 काफ़ी इंपॉर्टेंट दिख रहे हैं। न्यू बिगिनिंग करना चाहता है, ये आपको कमिटमेंट देना चाहता है, एक stable serious relationship commitment this person wanna give you. Yes, 10 of sword and 2 of wands, ये एंडिंग हो चुकी हुई है आपके इस कनेक्शन की। एंड ये पर्सन इस टाइम खुद भी काफ़ी पेन में है। अगर पेन आपको मिली है तो पेन इसको भी मिली है, आप दोनों ही एक पेन से गुजरे हो, बहुत ही ट्रॉमेटिक सिचुएशन से गुजरे हो आप दोनों ही। कहीं ना कहीं मुझे लग रहा है आप दोनों के अंदर का जो बच्चा है ना वो अभी भी हील नहीं हो पा रहा कुछ लोगों की तरफ से, और आपको लगता है कि जब तक इस पर्सन से आपकी बात नहीं होगी, जब तक आपके साथ इनका कोई कनेक्शन नहीं बनेगा, तब तक आपका अंदर का बच्चा हील नहीं हो सकता, क्योंकि आपके अंदर का बच्चे को एक दोनों ही आप हील कर सकते हो। And this person is waiting for communication, बात करना चाहता है ये पर्सन आपसे, प्लान कर रहा है आपसे बात करने का, क्योंकि ये ज़्यादा इस पेन में नहीं रह सकता। एंड ऑलरेडी अगर ये किसी रिलेशनशिप में है, किसी कमिटमेंट में है, किसी मैरिज में है, किसी इंगेजमेंट में है, तो ये वहाँ से निकल के ब्रेक करके वहाँ से सोल्यूशन सोच रहा है कि इसने कैसे वहाँ से निकलना है, और वेट कर रहा है आप लोगों की तरफ ऑफर लेकर आने का, तो ये वापस आएगा आपके पास ये पर्सन। यस, because इस पर्सन को काफ़ी सेल्फ वर्थ इश्यूज हो रहे हैं, या फिर हो सकता है जिस कनेक्शन में ये है, रिलेशनशिप में या जिस तरह की भी सिचुएशन में, वहाँ पे इस पर्सन को उस तरह से अप्रिशिएट नहीं किया जा रहा, या इस पर्सन के उस अंदर का बच्चा जो है वो अभी भी playful नहीं कर पा रहा, उसको वो प्यार नहीं मिल रहा, वो केयर नहीं मिल रही, वो वर्थ नहीं मिल रही, वो वैल्यू नहीं मिल रही जो इसको लगता है कि आप इसको दे रहे थे। Aries, Leo, Sagittarius energy है। इस पर्सन की एज 28, 21, 25 हो सकती है, कुछ लोग 30 प्लस भी हो सकते हैं। ये पर्सन खुद किसी तरह से या तो गाइज किसी गवर्नमेंट सेक्टर से हो सकता है, कुछ लोगों का स्टूडेंट एंड टीचर टाइप का डायनामिक भी मुझे दिख रहा है, कुछ लोग हो सकता है ये आपके बॉस हो सकते हैं, कुछ लोगों की तरफ से मुझे एनर्जी आ रही है ये पर्सन या तो स्पिरिचुअल गुरु है, स्पिरिचुअल किसी तरह से काउंसलर है, या फिर इस पर्सन की रेपुटेशन बहुत ज़्यादा है अपनी सोसाइटी में, बहुत ज़्यादा रिलीजन को फॉलो करने वाला है। और हो सकता है अगर ये पर्सन अभी किसी कनेक्शन में है तो अपने ट्रेडिशंस की वजह से वहाँ पे अपने आप को स्टक फील कर रहा है, या मजबूरी की वजह से उस तरह स्टक हुआ हुआ है, जबकि ये पर्सन हैप्पी नहीं है, वहाँ से निकलना चाहता है। एंड होपफुली यहाँ पे मुझे ये भी एनर्जी दिख रही है कि अल्टीमेटली ये किसी से कोई ना कोई गाइडेंस भी ले रहा है, मशवरे कर रहा है कि इसको क्या करना है उधर से निकलने के लिए और आपके पास आने के लिए, किस तरह से वहाँ से निकले जहाँ पे ये पर्सन ट्रैप हुआ हुआ है, जहाँ से ये पर्सन अपने आप को एक प्रिजनर फील कर रहा है, वहाँ से निकल के आपकी तरफ कैसे आए, किसी ना किसी से ये मशवरे ले रहा है और किसी बहुत ही समझदार इंसान से ले रहा है जो बहुत ही ज़्यादा सीनियर है या बहुत ही ज़्यादा एक अच्छे से इस पर्सन को समझा रहा है। एंड मुझे लग रहा है ये पर्सन किसी ना किसी तरह से कोई हीलिंग सेशन ले रहा है, अपनी काउंसलिंग करवा रहा है, मेडिटेशन करवा रहा है, लेकिन फिर भी इस पर्सन का इनर चाइल्ड हील नहीं हो पा रहा। उसके अंदर का बच्चा कहीं ना कहीं आपके पास आने के लिए तड़प रहा है। We have three of sword. This person is totally in a heartbreak situation, काफ़ी टूटा हुआ है। आपको रिजेक्ट करके खुद भी अब रिजेक्शन फील कर रहा है ये पर्सन। इसको लग रहा है कि इसने आपको रिजेक्ट किया और अभी खुद भी आपकी तरफ जो आने के लिए तड़प रहा है, और इसको लग रहा है कि आप इस पर्सन को अब एक एज अ rejection ही दे रहे हो, लाइक आप इस पर्सन से बात नहीं करना चाहते। With the ten of sword and three of sword मुझे आप लोगों की तरफ से ब्लॉक सिचुएशन दिख रही है। थर्ड पार्टी भी यहाँ पे है, ऑब्वियसली ये पर्सन थर्ड पार्टी में ही स्टक है। यस, एंड I think ये पर्सन आपको क्लैरिटी देना चाहता है, ट्रुथ बोलना चाहता है ये पर्सन आपसे कि इस पर्सन ने आपको हर्ट क्यों किया, उस चीज़ की क्लैरिटी देना चाहता है। Because now this person really wants commitment. जो आपके लिए फील करें या वो आपको बताना चाहते हैं, क्योंकि जब तक आपको बताएगा नहीं तब तक ये पर्सन इस तरह ही तड़पता रहेगा और अपने आप को बहुत ज़्यादा नेगेटिविटी, बहुत इस पर्सन के माइंड में बेसिकली नेगेटिविटी चल रही है और नेगेटिविटी इतनी ज़्यादा है कि ये पर्सन डिसाइड ही नहीं कर पा रहा कि उस नेगेटिविटी से निकले कैसे। Because जब आप अपने माइंड को बहुत ज़्यादा नेगेटिविटी से भर लेते हो या फिर आप अपने माइंड पे एक तरह से आपको डिप्रेशन हो रहा है, ओवर टेंस्ड हो रहे हो, किसी चीज़ को बहुत ही ज़्यादा सीरियसली आप लोग अपने माइंड पे हावी करते जा रहे हो, ठीक है, आपका माइंड नेगेटिविटी में कंट्रोल हो गया, उस टेंशन में कंट्रोल हो गया, तो फिर आपको उसका सोल्यूशन नहीं दिखता। तो इसको सोल्यूशन इसी वजह से नहीं दिख रहा। This person is totally blindfold. Action लेने को ले सकता है, सामने रास्ते हैं, बट ये पर्सन की टेंशन इतनी है कि इसको समझ ही नहीं आ रही करे क्या, इसीलिए कहीं ना कहीं सोल्यूशन के लिए दूसरों से हेल्प ले रहा है, क्योंकि आना चाहता है गाइस ये पर्सन आपके पास। And still this person is spying you, बात करना चाहता है आपसे एंड आप लोगों पे नज़र रख रहा है, आपके बारे में काफ़ी ज़्यादा क्यूरियसिटी है इस पर्सन को। यस, आपको याद करते करते ये पर्सन मुझे लगता है आपको सोशल मीडिया पे चेक करने से भी रोक नहीं पा रहा खुद को। यस, और आपको क्लैरिटी देना चाहता है। And I think this person really wants कि इसको विक्ट्री मिले, जीत इस पर्सन की हो। अगर ये पर्सन पेनफुल सिचुएशन में है तो एट the end ये चाहता है इसको जीत मिले, इसकी विक्ट्री मिले, इसको सक्सेस मिले आपके साथ रिलेशनशिप में आके, ठीक है। ऐसी एनर्जी मुझे दिख रही है because ये पर्सन कमिटमेंट आपको देना चाहता है।
रिलेशनशिप आपके साथ बनाना चाहता है क्योंकि केमिस्ट्री इस पर्सन को आपकी तरफ से फील हो रही है ना, that's why. तो थर्ड आई चक्रा वो कहीं ना कहीं सुनने की कोशिश कर रहा है कि इसको थर्ड आई चक्रा, इसकी सोल, इसकी गट फीलिंग्स कोई क्लैरिटी दे दे ताकि ये पर्सन आपको अप्रोच कर सके, ताकि इस टाइम जो रिजेक्शन इस पर्सन ने आपको दी है या फील हो रही है या पेन है या सोरो है, बहुत ही ज़्यादा दुखी है एनर्जी, उससे तो जान छूटे ना, उससे तो निकल पाए ये पर्सन, क्योंकि ये ब्रेक थ्रू की एनर्जी है, निकलना चाहता है। जो भी इस टाइम इस पर्सन को चीज़ें रोक रही हैं या जो भी इस पर्सन को चीज़ें कंट्रोल कर रही हैं, चाहे इस पर्सन की नेगेटिविटी है या कोई दूसरी सिचुएशन है, ये बस वहाँ से निकलने का सोल्यूशन सोच रहा है। That's why this person is wishing you, because ये वापस आना चाहता है आपके पास, इसीलिए आपको याद कर रहा है, जो आपको छोड़ के गया, आपको रिजेक्ट करके गया, और वही इस पर्सन ने आपको छोड़ के, क्योंकि आपके दरमियान कुछ डाउट्स थे, ठीक है, ट्रस्ट इश्यूज थे बहुत ज़्यादा, ट्रस्ट ही नहीं बिल्टअप हो रहा था, इस पर्सन को खुद ही इनसिक्योरिटीज़ थी और इसने मुझे लगता है आपको छोड़ के रिजेक्ट करके किसी और से या तो कमिटमेंट बना लिया या किसी और से इंगेजमेंट कर ली या शादी कर ली। उस टाइम तो जल्दबाजी में कर लिया, लेकिन अभी this person is not satisfied and not happy, that's why ये वापस आना चाहता है एंड आपकी तरफ ही इंटरेस्टेड है। इन्फॉर्मेशन भी ले रहा है ये आप लोगों के बारे में कि इसने लाइक आप लोगों की लाइफ में कहीं आगे तो नहीं बढ़ गई या कोई और तो नहीं आ गया, क्योंकि चेंज कहीं ना कहीं आप में देख रहा है। एंड इनको लगता है आप काफ़ी कंप्लीट हो चुके हो, मतलब चाहे आप कंप्लीशन में दिख रहे हो इस पर्सन को, अब ये नहीं पता इस पर्सन को कि आप सिंगल हो या फिर आप ऑलरेडी किसी कनेक्शन में हो या कमिटमेंट में हो, और इसी विंटर में आपके साथ रिबर्थ करना चाहते हैं एंड वेट कर रहा है, क्योंकि इनको लगता है कि पूरी दुनिया आप में समाई हुई है इसकी, और काफ़ी रिग्रेट है ऑब्वियसली आपका ट्रस्ट ब्रेक करने का, आपको हर्ट करने का, आपको पेन देने का, आपको बैक स्टैबिंग करके इस तरह इस पर्सन का ये सब कुछ करने का। Yeah, so this is your reading. Like, share and subscribe. I will see you in my next video. Till then, take care. Bye.